प्रतिशत की हिस्सेदारी में आएँगे, यानी कि उनका हिस्सा अलग हो जाएगा। और Ravindar Singh Bhati शायद राजस्थान का एकमात्र ऐसा नाम बन चुका है जो 26 साल की उम्र में लोहे की चमड़ी, यानी कि न तो वो सड़ती है, न ही गलती है और न ही धूप में उसका कोई प्रभाव पड़ता है। Ravindar Singh Bhati ने यह साबित कर दिया है। जब कोई छोटे से क्षेत्र का सामान्य परिवार का लड़का यकीनन तौर पर पूरे क्षेत्र में भूचाल पैदा कर देता है और सर्वशक्तिमान इस देश के प्रधानमंत्री स्वयं उस धरती पर आ जाते हैं, तो यूँ कहेंगे कि शिव के शेर ने दहाड़ना शुरू कर दिया है। और ये मात्र जो शेर है वो केवल और केवल 26 वर्ष का है। कल आने के बाद में Barmer क्षेत्र की काफ़ी स्थितियाँ बदली थी, काफ़ी स्थितियों में बदलाव आया था और लगा था कि उम्मेदाराम बेनीवाल अब मजबूत स्थिति में नजर आ रहे हैं। परंतु जैसे ही दिन का नया सूरज और नई किरणों के साथ शिव का वो लाल उदय हुआ, उदय होते ही जोधपुर की धरती पर उसका सामना पत्रकारों से होता है। बस फिर क्या था, वही शेर था, वही अंदाज था, बस नाम ये था कि शिव का 26 साल का शेर एक बार फिर से दहाड़ने लगा है, एक बार फिर से जंगल में वो आ चुका है। राम राम, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। कल Ravindar Singh Bhati जैसे ही जोधपुर की धरती पर पहुँचे, उनका सामना तमाम मीडिया कर्मियों से हुआ। मीडिया कर्मियों ने प्रश्न भी पूछा, लेकिन उसका उत्तर वो जब दे रहे थे तो कहीं ना कहीं एक असंतुष्टि सी थी। उस असंतुष्टि का, मोदी फैक्टर का और मानवेंद्र सिंह झा पूरा फैक्टर अगर मिलाकर बात करें तो कल उम्मेदाराम बेनीवाल अच्छी खासी स्थिति में नजर आ रहे थे। लेकिन आज जैसे ही सूर्य की किरणें उदय हुई तो वापिस एक बार फिर भाटी उसी चार्जिंग अंदाज में लगे, चार्जिंग अंदाज में दिखे लोगों को।
मैं पहचान बनाने वाला कौन होता हूँ सब, मैंने तो पहचान दीनी या देवतुल्य लोग हैं, ये जनता है और यहाँ वास्ते हमेशा जो भी उसे वो हूँ करीस। मैं एक यहाँ वचन दीनो कि आप रे वास्ते हमेशा हूँ तैयार रहीस। आज रे तारीख रे मीना भी यहाँ आदेश रे अनुसार हूँ तैयार हूँ, हूँ काम कर रहा हूँ और आने वाला टाइम रे मीना छब्बीस तारीख का जो चुनाव है ये रे मीना भी जनता रे।
और कुछ पत्रकारों से वार्ता करते हुए उन्होंने ये कहा कि मोदी जी का स्वागत मैं ही नहीं, मोदी जी का स्वागत मेरी पूरी तमाम जितनी भी जनता है उसकी ओर से कर रहे हैं। सामान्य तौर पर यह बात समझी जा सकती है कि भाटी किस मिट्टी का बना हुआ है, ये हम भाटी की मुस्कुराहट से पता लगा सकते हैं। मात्र 26 साल की उम्र में जो लड़का अपनी हेयर कटिंग के बारे में सोचता है, दाढ़ी कैसे बनानी है इस बारे में सोचता है, या फिर अपना फ्यूचर कैसे सेटल किया जाएगा इस बारे में सोचता है, वो बड़े-बड़े पत्रकारों को हंस के जवाब दे रहा है।
लगभग तमाम इंटरव्यूज देखने के बाद में उनके शब्द में जनता, आवाम, लोग, मानस, ये जो चार शब्द हैं वो बार बार आते हुए दिखाई देते हैं। कहने का मतलब ये है कि शिव की जनता ने एक ऐसे शेर को जन्म दिया है जो बार बार अपने वक्तव्य में, रियलिटी में ही जनता को सर्वोपरि मानता है। ऐसा ही एक कोई किस्सा वो मैं आपको बताता हूँ। सुबह मैं जब इंटरव्यू देख रहा था खाली टाइम में तो मुझे लगा कि रविंद्र सिंह भाटी क्या सोचते हैं। कल महामहिम जो शक्ति है भाजपा पार्टी की वो आई हुई थी, मानवेंद्र सिंह जासोल है जो वो इधर थे, जसोल माफ़ कीजिएगा। तो अब मानवेंद्र सिंह पर क्या बोलेंगे? मानवेंद्र सिंह पर बोले कि वो मेरे बड़े भाई हैं और उनके आदर्श मुझे अच्छे लगते हैं, उनके आदर्शों पर चलना अच्छा लगता है, विचारधारा की लड़ाई है, वो बीजेपी ज्वाइन करे या कांग्रेस ज्वाइन करे इससे रविंद्र सिंह भाटी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसे में हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रविंद्र सिंह भाटी कितने मजबूत नेता है और ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो सामने जो है, जैसे अपने बात करें हरी चौधरी साहब की बात करें और इधर बेनीवाल साहब की बात करें, दोनों की बात करें तो दोनों तुलनात्मक अध्ययन में ये लगेगा कि एक तो हनुमान संघ राजनीति करके आए हैं, दूसरे केंद्र सरकार में मंत्री रह चुके हैं, मोदी के पास रह चुके हैं, कानून मंत्री के पास रह चुके हैं, संकल्प यात्रा है उसके अंदर वो बड़ी भारी भरकम अपनी भूमिका निभा चुके हैं। और एक तरफ ऐसा लड़का है जिस लड़के को कॉलेज की दहलीज तक ही माना जाता था, 2019 से पहले शायद वो कॉलेज की दहलीज तक सीमित था, लेकिन इसके बाद में अचानक से वो ऐसी भूमि में आता है जहां पे रण का आगाज कर देता है और खतरनाक तरीके से वो आगाज करता है। इस बातों से हम समझने का प्रयास करेंगे तो सिर्फ एक बात समझ में आएगी कि 26 साल का युवा अब ठान चुका है कि अब पीछे नहीं बैठा जाएगा। यानी कि जो बात कही थी रविंद्र सिंह भाटी ने कि रविंद्र सिंह भाटी की गाड़ी में अब रिवर्स नाम का गेयर नहीं है। ऐसे में अशोक गोदारा भाजपा ज्वाइन करते हैं, उनके अजीज मित्र कहे जाने वाले, लेकिन फिर भी उनके चेहरे पर कोई चिंता नहीं और वो कहते हैं कि अगर उनका भविष्य उसमें है तो वो जा सकते हैं, किसी बात की उन्हें चिंता नहीं है। मानवेंद्र सिंह की बा, बात करें तो मानवेंद्र सिंह को अपना आदर्श बताते हैं। जसवंत सिंह की बात करें तो जसवंत सिंह के आदर्श पर चलना उन्हें अच्छा लगता है। आप किसी भी विपक्षी नेता का नाम उठा करके देखें, वो हर नेता का स्वागत करेंगे। यहाँ तक कि आपको सबसे बड़ी बात हैरानी ये लगेगी कि जब राजनीतिक मंच सज जाते हैं, जैसे चार तारीख को हमने देखा, चार तारीख को गोविंद सिंह डोटासरा को जो एक दुपट्टा डाले हुए का जो डांस वायरल हो रहा था उस पर तंज कसा भाटी ने, और उस वक्त बड़े जो राजनीति के विशेषज्ञ थे उन्होंने ये भी कहा कि इस लड़के में वो काबिलियत है कि बड़े से बड़े नेता का कान कैसे कैसे खींचा जाता है भीड़ के सामने, ये अच्छे से जानते हैं। और चुटकी लेना सबसे बड़ी नेता की जो खास बात होती है वो बिना किसी आपस राग द्वेष के चुटकी लेना। तो चुटकी लेने में रविंद्र सिंह भाटी वास्तव वास्तविकता में ही अपना परिचय खूब गहरे अंदाज में दे चुके हैं, लेकिन इसके साथ साथ वो कांग्रेसी नेता का भी वेलकम करते हैं। जितने भी हैं वो कह रहे हैं कि बाड़मेर की एक ऐसी धरती जहां पर कोई नहीं आता था, जहां पर आप पानी की बात करें या पवन चक्की की बात करें, सारे तमाम मुद्दे हैं, तमाम मुद्दों को लेकर के यहाँ से बिजनेस किया जाता था, लेकिन उस धरातल पर नहीं आया जाता था। लेकिन सौभाग्यशाली है कि अब वापिस है जो उस धरातल पर आया जा रहा है और उस धरातल पर केंद्रीय जो नेता है वो भी आ रहे हैं। यहाँ तक कि मैंने आपको ये भी बताया था कि बागेश्वर धाम के जो प्रमुख है धीरेन्द्र शास्त्री, धीरेन्द्र शास्त्री आने के बाद में ये 20 प्रतिशत जो मुस्लिम वोटर थे कन्वर्ट होते हुए दिखाई दे रहे थे, वो कल की मीटिंग के बाद में ये आंकलन लगाया जा रहा था कि अब शायद वो वोटर है जो कंप्लीटली इधर हो चुके हैं, लेकिन अब पता चल रहा है कि शायद मुस्लिम वोटर है वो 50-50 प्रतिशत की हिस्सेदारी में आएंगे, यानी कि उनका हिस्सा अलग हो जाएगा। और Ravindar Singh Bhati शायद राजस्थान का एकमात्र ऐसा नाम बन चुका है जो 26 साल की उम्र में लोहे की चमड़ी, यानी कि न तो वो सड़ती है, न ही गलती है और न ही धूप में उसका कोई प्रभाव पड़ता है। Ravindar Singh Bhati ने यह साबित कर दिया है कि 26 साल की उम्र में केंद्रीय नेतृत्व को बाड़मेर की ऐसी धरती में बुलाया जाता है जिस धरती की कोई तुलना नहीं थी, जिस धरती को कोई गिनता नहीं था, जिस धरती की कोई पुकार नहीं सुनता था। मात्र एक 26 साल के युवा ने आने पर मजबूर कर दिया है। अभी पिक्चर कुछ बाकी है, कंगना रानौत आना बाकी है, सनी देओल आना बाकी है, ग्रेट खली आना बाकी है। ये तमाम वो नाम हैं जो बीजेपी पार्टी ने अपना एक दांव खेला है कि Ravindar Singh Bhati को हराने के लिए इन लोगों का सहारा लिया जाना चाहिए। हाँ, ये अलग बात है कि Ravindar Singh Bhati आने वाले कुछ दिनों में क्या नया करते हैं, लेकिन पूर्णतः विश्वास है उनके लोगों में कि जैसे ही ये स्टार फैन फॉलोइंग खत्म होगी उनकी, बीजेपी पार्टी के स्टार प्रचारक आना बंद होंगे, तब आपको एक नया धमाका सुनने को मिलेगा। क्योंकि Ravindar Singh Bhati के फेवर में ये बात है कि उनका चुनाव 19 को नहीं है, उनका चुनाव 26 को है। बस ये जो तमाम बीच में दिन बच रहे हैं, इन दिनों में वापस एक बार फिर से 26 साल का नया शेर एक जन्म लेगा और शिव की धरती से पूरे भारत में पहचान बना चुका ये शेर दबंग तरीके से अपने नुकीले दांतों से एक ऐसा वार करेगा जिसकी ना तो कोई आहट होगी और ना ही किसी गली में बात होगी। नमस्कार।